हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है Tanya fashion art YouTube channel पर। मैं दीपिका कुशवाहा आज आपको देखो न्यू तरीके से bag banana बताऊंगी। तो इसमें मैंने देखो ये बाहर की साइड कपड़ा लगाया है और बीच में मैंने फोम लगाई है, एक ऊपर से सुंदर सा कपड़ा लगाया है। अब आपको लंबाई और चौड़ाई बताऊंगी। तो इसकी चौड़ाई है साढ़े सोलह इंची की, उनतीस इंची इसकी लंबाई है। अब इसे देखो लंबाई की साइड से हम फोल्ड करेंगे। तो ये देखो मैंने लंबाई के साइड से फोल्ड किया है। इस तरीके से आप बराबर के सेंटर दोनों मिला लें इसके। अब ये तीन इंची पे निशान लगाना है आपको। तो ये देखो तीन इंची पे मैंने निशान लगा लिया है। अब इस निशान को इस तरीके से तिरछा करना है पहले। तो ये देखो मैंने तिरछा कर लिया है निशान को। अब इसी में हल्की सी बाहर की साइड से गुलाई देनी है। ये देखो इस तरीके से शेप देनी है इसकी। अब जैसे मैंने इसकी शेप दी है उसी तरीके से इसकी मैं cutting कर दूंगी। तो ये देखो मैंने cutting कर दी है। अब आपको मैं खोल के दिखाती हूँ cutting हमारी कैसे आई है इसकी। ये देखो इस शेप में आई है इसकी cutting. अब दोनों साइड को मैं सेम तरीके से ही cutting कर लूँगी। ये देखो इस तरीके से रखे बराबर का। तो ये देखो दोनों साइड मैंने सेम cutting कर ली है। हमें नीचे की साइड से निशान लगाने हैं। तो ये देखो डेढ़ इंची पे मैंने निशान लगा लिया है। डेढ़ इंची की लंबाई और चौड़ाई का निशान लगा रही हूँ। इस तरीके से मैं एक बॉक्स बना लूँगी। दोनों साइड पे हमें सेम बॉक्स बनाने हैं, डेढ़ बाई डेढ़ का। तो ये देखो मैंने दोनों साइड निशान लगा लिए हैं। अब इसकी भी हम cutting कर देंगे। तो देखो दोनों साइड से मैंने इसकी cutting कर दी है। तो ये देखो मैंने पट्टी ली है, मार्केट वाली है ये। इसकी भी एक इंची की चौड़ाई है और लंबाई है इसकी पच्चीस इंची की। अब देखो जहाँ से हमारा गुलाई का निशान है वहाँ से मैं तीन इंची का निशान लगा रही हूँ। दोनों साइड से सेम निशान लगाऊंगी तीन तीन इंची पे। तो देखो इस तरीके से ये अटैच करनी है इसमें पट्टी।
तो देखो दोनों साइड मैंने अटैच कर ली हैं। अब इस तरीके से हम देख लेंगे हमारा बराबर सेंटर आया है कि नहीं। तो ये देखो हमारी बराबर है। अब इस तरीके से आपको एक कपड़ा लेना है। ये मेरा डबल फोल्ड में कपड़ा है। अब इसकी चौड़ाई है पाँच इंची की और लंबाई आपको बैक बैक के हिसाब से ही लेनी है, जितनी बैक की है हमारी। अब जैसे देखो मैंने रखा है कपड़े को, अब उस तरीके से ही हम सेम cutting कर देंगे इसकी। तो ये देखो मैंने सेम cutting कर दी है। अब एक टुकड़े को हम इसमें इस तरीके से जॉइन करेंगे। ये देखो मैंने बाहर की साइड से लगाया है। ये देखो मैंने अब इस पर सिलाई लगा ली उसी शेप से। दोनों साइड पे सेम तरीके से मैंने सिलाई लगा ली है। अब इसमें हम कट लगाएँगे छोटे छोटे। अब कट लगा के अंदर की साइड फोल्ड कर देंगे। तो ये देखो मैंने फोल्ड कर दिए। अब ऊपर की साइड से एक सिलाई लगाऊँगी मैं। तो ये देखो मैंने सिलाई भी दोनों साइड पे सेम तरीके से लगा ली है। अब जो हमने ये कपड़ा अटैच किया था इसमें इसमें हमने चैन को अटैच करना है। तो जितनी हमें चाहिए चैन उसकी मैंने cutting कर ली है। अब इस तरीके से इसमें अटैच करना है आपको चैन को कपड़े में ही। तो देखो मैं आपको अटैच करके दिखा रही हूँ। ये देखो मैंने अटैच कर ली है और इस पर कपड़े से भी मैंने दबा दिया है। अब ऊपर की साइड से हम सिलाई लगाएँगे। ये देखो मैंने ऊपर की साइड से भी सिलाई लगा ली है। अब दूसरे पार्ट पर भी हम सेम तरीके से चैन लगाएँगे। तो ये देखो मैंने चैन को लगा लिया है। अब इसमें हम खोल दिया है मैंने। अब इसको इस तरीके से दबा दूँगी मैं। तो ये देखो कपड़े की साइड से मैंने दबाया है। अब इसमें मैं लॉक डालूँगी। तो ये देखो मैंने लॉक डाल लिया है। अब इस bag को हम उल्टा करेंगे। तो ये देखो मैंने उल्टा कर लिया है। अब ऊपर की चैन की साइड से ही हमें इसे सिलना है और पूरा नीचे तक सिलना है। जो हमने बॉक्स की cutting की थी उनको नहीं अभी सिलना है। पहले बिल्कुल हम सीधी सिलाई लगाएँगे दोनों साइड से। तो ये देखो मैंने सिलाई लगा ली है। अब जो हमने बॉक्स cutting किए थे उनकी सिलाई लगाएँगे हम बीच का सेंटर लेके। ये देखो इस तरीके से लगानी है इसकी सिलाई।
ये देखो कितनी सरल तरीके से मैंने आपको bag बताया है। अब मैं आपको ये bag सीधा करके दिखा रही हूँ और जल्दी बन जाता है। बहुत सरल तरीके से मैंने इसकी cutting बताई है आपको और सिलना भी मैंने बहुत सरल तरीके से बताया है। देखो इसकी गहराई भी कितनी है और कितना सुंदर लग रहा है। ये देखो कितना प्यारा purse लग रहा है बन के। आप बना के देखना। आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारे वीडियो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर करें। Thank you.